संस्था संचलित savita ramesh phirodia prashala Ahmednagar, विषय हिंदी। वचन। आज हम वचन इसका अर्थ देखेंगे और वचन के प्रकार भी देखेंगे। वचन किसे कहते हैं? जिस शब्द द्वारा प्राणी, वस्तु अथवा स्थान के एक या अनेक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। यानी जिस संज्ञा के रूप से, रूप से हमें वह प्राणी, वस्तु एक ही है इसका पता चलता है उसे हम वचन कहते हैं। वचन के प्रकार दो है, एक वचन और बहुवचन। एक वचन। अब एक वचन किसे कहते हैं? जिस शब्द द्वारा एक प्राणी, वस्तु अथवा स्थान का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे तितली, महिला, रुपया, मेज, कमरा। देखो, आपको यह चित्र भी दिखाई देते होंगे कि तितली, तितली एक ही है, महिला एक ही है, रुपया ये भी एक है, मेज, आपको चित्र में कितने मेज दिख रहे हैं? एक ही है। और कमरा, कमरा भी एक है। यानी इस शब्द से और चित्र से हमें यह मालूम होता है कि ये एक ही है, इसलिए इस शब्द को हम एक वचन कहते हैं। बहुवचन। बहुवचन किसे कहते हैं? तो जिस शब्द द्वारा एक से अधिक प्राणियों, वस्तुओं अथवा स्थानों का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे तितलियाँ, महिलाएं, रुपए, मेजे, कमरे आदि। अब देखो ये तितलियाँ कितनी हैं, गिनती करो इसकी, एक दो तीन। और महिलाएं कितनी हैं? एक दो तीन चार। रुपए एक दो। मेजे कितने हैं? एक दो। कमरे कितने हैं? एक दो। इसका अर्थ है यहाँ तितलियाँ बहुत सारी है, महिला भी चार हैं, रुपए दो हैं, मेजे भी दो हैं और कमरे भी दो हैं। इसका अर्थ ऐसा होता है कि यह जो व्यक्ति है और वस्तुओं हैं तो या स्थान है, ये जो कमरा है ये स्थान है, इस शब्द से हमें अनेक का बोध होता है, इसलिए इन शब्दों को बहुवचन कहते हैं। और भी हम उदाहरण देख सकते हैं, जैसे कि नदियाँ, लड़के, बकरियां, बूंदे, पुस्तकें, ये अधिक है, अनेक है, इसलिए इन शब्दों को बहुवचन कहते हैं। अब हम चित्र द्वारा देखेंगे एक वचन और बहुवचन। अब देखो, बच्चा चित्र में एक ही है और बच्चा इस शब्द से हमें यह मालूम होता है कि ये एक है और बच्चे इसका अर्थ है अनेक है। गिनती करो, एक दो, इसलिए ये बहुवचन है। अब देखो, लड़की एक ही है, इसलिए यह शब्द एक वचन का है। और ये लड़कियां कितनी हैं? एक दो, इसका अर्थ है लड़कियां, यह शब्द बहुवचन का है। पंखा एक ही है, इसलिए यह एक वचन है। और पंखे गिनती करो, एक दो तीन, ये ज़्यादा है, अनेक है, इसलिए ये बहुवचन है। अब हम ज़्यादा से उदाहरण देखेंगे। वचन बदलो, इसका अर्थ है एक वचन होगा तो उस शब्द का हमें बहुवचन करना है। नदी नदियाँ, नीति नीतियाँ, मिठाई मिठाइयाँ, ताला ताले, पुस्तक पुस्तकें, कपड़ा कपड़े, माला मालाएं। शब्दों के वचन बदलकर वाक्य में प्रयोग करो। यहाँ एक वचन का बहुवचन करना है और उस शब्द का वाक्यों में प्रयोग करना है। राजा राजा, यह जो शब्द है एक वचन और बहुवचन में वही रहता है। वाक्यों में प्रयोग, दशरथ एक प्रतापी राजा थे। पंखा पंखे, पंखा एक वचन, पंखे बहुवचन। दोनों पंखे खराब हो गए हैं। दीवार दीवारें, दीवार इससे एक ही दीवार का बोध होता है और दीवारें अनेक दीवारें, इसलिए यह बहुवचन। पुताई के बाद घर की दीवारें चमक उठी। रोटी रोटियां, रोटी इससे एक रोटी का बोध होता है और रोटियां अनेक है, इसलिए यह बहुवचन है। डिब्बे में रखी सारी रोटियां बंदर ले गए। हमने यह वचन बदलकर वाक्यों में प्रयोग किया है।